अगर आपका वेबसाइट WordPress पे है और आप चाहते हैं कि अपने वेबसाइट का Footer Copyright कस्टमाइज़ करें अपने हिसाब से, तो कैसे कस्टमाइज़ करते हैं चलिए सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हम अपना WordPress का होम पेज ओपन करेंगे। WordPress ओपन करने के बाद अपीयरेंस पे क्लिक करेंगे, कस्टमाइज़ पे जाएंगे। कस्टमाइज़ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर लेआउट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे Footer का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं किस तरह से लिखा हूँ। तो कॉपीराइट सी वाला जो आइकन होता है उसको बनाने के लिए यहाँ पे दिया है कॉपीराइट सिंबल बनाने के लिए यहाँ पर कॉपी करना है इसको, ठीक है। कॉपी करने के बाद कॉपीराइट बॉक्स में पेस्ट कर देना है। ईयर दिखाने के लिए यहाँ पर दिया है, इसको कॉपी करना है ईयर को इस तरह से और पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको अपने वेबसाइट का नाम एंटर करना है। उसके बाद कुछ इस तरह से आइकन देंगे, ठीक है। उसके बाद ऑल राइट्स रिजर्व लिखेंगे। लिखने के बाद यहाँ पर आपको क्या कर देना है, पब्लिश कर देना है। यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन दिया है। जैसे ही आप पब्लिश पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे आएंगे तो देखेंगे आपके मनपसंद Footer Copyright कस्टमाइज हो जाएगा। तो इस तरह से हम अपने WordPress वेबसाइट के Footer Copyright को कस्टमाइज़ करते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।